हेलो फ्रेंज आज में इस वीडियो में आमला केंडी बनाना सिखेंगे आप घर में ही बैठे आसान तरीका से इसे बना सकते हैं चलिए शुरू करते हैं पानी हलका बोयल होते हैं अब इसमें आमला डाल दीजिए और पंदर मिनद तक इसे लो मीडिम हीट में उबालिए इसके बाद आप बीविज में इसे चेक करते रहें हुआ या नहीं हुआ अब इसे आप पंदर मिनद तक ढखके पका लिजिए अब हमारा आवला हो चुका है हमें इसे पुरा पकाना नहीं है बस हमेंसे सोफट करना है 15 मिनद तक काफ़ी सोफट हो जाएगा उसके बाद हम इसे अलग करेंगे इस तरह से हमें अलग करना है इसके बीच को हम अलग कर रखेंगे हमने अलग करके रख दिया है अब हम इसे चासनी में डुबाएंगे चलिए अब हम चासनी बनाते हैं आप याद रखें चिनी और पानी का रेशियो बराबर होना चाहिए अब जितना चिनी डालेंगे उतना ही आप पानी डालेंगे अगर आप पानी जदा डाल देंगे तो चासनी को गाड़ी बनने में बहुत टाइम लग जाएगा इसलिए अब देखे हम जितना चीनी डालेंगे उतना ही पानी डालेंगे जिससे आपका चासनी जल्दी ही गाड़ा बन सेके अब हमारा चासनी रेडी हो चुका है अब इसमें हम आमला डालेंगे देखे हमारा चाशनी गाड़ा हो चुका है, अब इसमें आमला डालने के बाद इसे हम हिलाइंगे, हलकि आते हैंट इसे हम दुबाला नहीं है, बस इसे हम चाशनी में ढुबादे रखेंगे, आप लिवार आप इसे दो या तीन दिन तक लख हैंगे, इस तरह से आप तीन दिन तक इसे अलग बथन में रख लीजी यह रहा हमारा आवरा हो चुका है हमने इसे तिन दिन तक रखा था देखिए कलर चेंज हो चुका है अब हम इसे चान लेंगे मत ईए अपई हसे चान लेए और इसी के पानी को वेस्ट मत कीजिए यह बीए आपके काम आए जो चास निए बचा हुआ आवए यह आपकर का अप इस अपई कन लेज़ें और इस तरह से प्लेट में आप इसको शुखा लेजिए चिप चिपा नहीं होना चाहिए पस इसको अलग से आप शुखा लेजए ताकि जल्दे से सुख सके उसके बाद हम इसे धूप में करीबन एक दिन के लिए अच्छे से रख देंगे ताकि यह दूप में अच्छे से समस्य ले सकते हैं यह वे आमला के विटामिन से से बढ़ा हुआ है यह आपके सहथ के लिए अच्छा है देखिए हमारा आमला केंडी बन चुका है हमने इसे दूप में तीन दिन तक अच्छे से सुखाया था और देखिए कलर कैसे निखर क्या है हमें इस तरह से इसे बनाना है